Hello students, this is Sanjana Singh. स्वागत है आप सबों का हमारे चैनल ऑनलाइन शिक्षा में। पिछले वीडियो में मैंने अ लेटर टू गॉड का फर्स्ट पार्ट किया था और ऑरल कॉम्प्रिहेंशन चेक करके छोड़ दिया था। उन उम्मीद है कि आप लोगों ने उस क्वेश्चन का आंसर किया होगा। अब मैं आगे स्टोरी को लेकर के चलती हूँ। पिछले पिछला पार्ट I hope आप लोगों का पूरा क्लियर होगा। हम लोगों ने देखा कि लैंको को के खेतों को थोड़े से पानी की आवश्यकता था, लेकिन थोड़ी सी बारिश नहीं होती है, बहुत भयंकर बारिश होती है, जिसकी वजह से लैंको का पूरा फसल नष्ट हो जाता है और उनकी पूरा उन और उनकी पूरी फैमिली जो है वो दुख दुख से भर जाती है, क्योंकि उनका पूरा मेहनत वेस्ट हो जाता है, उनकी मदद करने वाला कोई नहीं था और वो लोग का फसल नष्ट हो गया था, जिसके वजह से अर्निंग के नाम पर कुछ भी नहीं बचा था, ना ही खाने के लिए कुछ बचता। वो लोग भूख भूखे रहना पड़ पड़ता उनको, वो पूरा साल भूख में गुजारना पड़ता। तो अब लैंको का नेक्स्ट स्टेप क्या होगा ये हम लोग देखते हैं। But in the hearts of all who lived in that solitary house in the middle of the valley, there was a single hope, help from God. लेकिन उस वैली में वो अकेला घर जो था, जो कि बीच घाटी में था, उस घर में जितने भी लोग रहते थे उन लोगों के हृदय में केवल एक उम्मीद थी, एक आस थी, वो थी हेल्प फ्रॉम गॉड, भगवान से मदद। जब कोई भी नहीं होता है हमारी मदद करने के लिए तो सबसे पहले जो हम लोग, मतलब हमारे साथ कुछ भी घटना होती है तो हम सबसे पहले जिसके पास भागते हैं वो है भगवान। तो ऑब्वियसली लैंको भी वही करते हैं, वो उनके पास एक ही उम्मीद बच जाती है और उनकी फैमिली के पास कि अब हमें भगवान से मदद लेनी होगी। Don't be so upset even though this seems like a total loss. Remember, no one dies of hunger. और वो बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा उदास मत हो तुम लोग, हालांकि हमारा टोटल लॉस हो चुका है, पूरी तरह से हमारा खेत का फसल जो है वो नष्ट हो चुका है, लेकिन फिर भी एक बात हमेशा याद रखनी चाहिए कि भूख से कोई नहीं मरता। बिल्कुल ये कहावत सच है ना, भूख से आज तक कोई मरा है क्या? बिल्कुल नहीं। लोग तो जिनके पास कुछ नहीं होता है खाने को वो भी भीख मांग कर खा लेते हैं, मतलब खाने के लिए तो कोई नहीं मरा obviously. That's what they say, no one dies of hunger. बिल्कुल जो कहा उन्होंने वो ये था कि बिल्कुल भूख से कोई नहीं मरता। ऑल थ्रू द नाइट, पूरी रात वो रात, Lencho thought only his one hope. Lencho जो है वो पूरा टाइम केवल अपनी एक उम्मीद के बारे में सोचता रहा, द हेल्प ऑफ गॉड, भगवान से मदद। Whose eyes as he had been instructed see everything even what is deep in one's conscience. और उसकी जो आंखें हैं वो केवल मतलब उस, उन, उसके मन में बस एक ही उम्मीद थी और वो बस उन आँखों से एक ही चीज़ें देख पा रहा था जो उसके अंतरात्मा में था और उसके अंतरात्मा में केवल एक ही बात थी कि भगवान से मदद। Lencho was an ox of a man working like an animal in the fields but still he knew how to write. Lencho जो है वो एकदम बैल की तरह अपने खेतों में काम करता था, एकदम जानवरों की तरह, और मतलब उसको बोला जा सकता था कि अपने खेत को बैलों की तरह वो खुद ही जोतता था। इतना गरीब था कि बस उसके पास बैल वैल भी नहीं थे, बहुत ज़्यादा मेहनत करता था, लेकिन एकदम मतलब इस एकदम किसान होने के बावजूद भी उसको लिखना आता था। The following Sunday, जो नेक्स्ट संडे आने वाला था, एट डे ब्रेक, सुबह के time he he began to write a letter. उसने एक लेटर लिखना स्टार्ट किया which he himself would carry to town and place in the mail, जो कि वो खुद ही टाउन लेकर के जाएगा और उसको उस मेल में पोस्ट करेगा। It was nothing less than a letter to God, और ये कुछ और नहीं बल्कि ये खत था भगवान के नाम। उसने ये खत भगवान को लिखा था, गॉड ही रॉट। सबसे पहले उसने मेंशन किया था लेटर में गॉड करके और फिर उसने लिखना स्टार्ट किया। उसने क्या लिखा था लेटर में वो देखो। If you don't help me, अगर आप मेरी मदद नहीं करोगे, my family and I will go hungry this year, तो मैं और मेरा पूरा परिवार इस साल भूखे रह जाएँगे। I need a hundred pesos in order to sow my field again and to live until the crop crop comes. और मुझे हंड्रेड पीसोस की ज़रूरत है ताकि मैं अपने खेत में फिर से दाने बो सकूँ, फिर से अनाज बो सकूँ, उपजा सकूँ, और उसके लिए मुझे, और ताकि मेरी जो ताकि मेरे जो फसल हैं वो फिर से, मैं अपने फसल को फिर से उगा सकूँ। और जीवित रहने के लिए मुझे इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, क्योंकि उसका तो अर्निंग केवल यही था, खेती। Because the hailstorm, और आगे भी और वो लिखता है कि क्योंकि जो हेल स्ट्रॉम है, मतलब वो पूरा विवरण देता है कि किस तरह से हेल स्ट्रॉम आंधी तूफान आकर के उसके फसल को नष्ट कर दिया और किस तरह से उनका पूरा खेत फसल नष्ट हो गया, और वो सारी चीज़ें मेंशन करके वो भगवान को लिखता है हंड्रेड पेसोस का डिमांड करते हुए। He wrote to God on the envelope, put the letter inside and still troubled went to town. और वो फिर इन्वेलप के सबसे ऊपर में एड्रेस जहाँ लिखा जाता है वहाँ वो लिखता है टू गॉड, लेटर को इन्वेलप के अंदर डाल देता है। अभी भी वो पूरा परेशान था और परेशानी के हालात में ही वो शहर की तरफ मूव करता है लेटर पोस्ट करने के लिए। At the post office he placed a stamp on the letter and dropped it into the mail box. और पोस्ट ऑफिस में जा कर के वो स्टैम्प लगाता है लेटर के ऊपर और मेल बॉक्स में लेटर को डाल देता है। One of the employees who was a post who was a postman and also helped at the post office went to his boss laughing heartily and showed him the letter to God. जब लैंको मेल बॉक्स में लेटर डाल करके लौट जाता है तो वहाँ का एक एम्प्लॉय जो था, जो कि पोस्टमैन भी था और पोस्ट ऑफिस में हेल्प भी किया करता था कामों में, वो अपने बॉस के पास गया, एकदम हंसते हुए, पूरा ज़ोर ज़ोर से हंस रहा था वो, और जाता है अपने बॉस के पास और उनको लेटर लिखाता है जो भगवान के नाम पर लिखा गया था। Never in his career as a postman had he known that address. अपने पोस्टमैन के पद पर अपने पूरे करियर में वो कोई भी ऐसा एड्रेस नहीं जानता था। अब भगवान का एड्रेस कौन जानता है, कोई स्वर्ग जा सकता है क्या? The post master, वो अब बॉस के पास गया है तो ऑब्वियसली पोस्ट मास्टर के पास वो गया। अ फैट अमीएबल, अमीएबल मतलब फ्रेंडली, सॉरी, वो जो पोस्ट मास्टर थे उनका यहाँ डिस्क्रिप्शन दिया गया, एकदम मोटे से आदमी, फ्रेंडली नेचर के इंसान। ऑल्सो ब्रोक आउट लॉफिंग, वो भी जोर जोर से हंसने लगे। But almost immediately he turn serious and tapping the letter on his desk. लेकिन फिर से अचानक से वो एकदम सीरियस हो जाते हैं और उस लेटर को डेस्क पर रख देते हैं। कमेंटेड और कहते हैं what faith, I wish I had the faith of the man who wrote this letter. और वो अचानक से तारीफ करते हैं लैंकोस की कि बाप रे क्या विश्वास है इस बंदे के अंदर, मतलब मेरी इच्छा है कि मेरे पास विकास, मेरे पास भी ऐसा बिलीव होता कि सोचो उस इंसान के पास इतना बिलीव है, इतना ज़्यादा बिलीव है कि उसने खत लिख दिया भगवान को और उसकी, उसको ये उम्मीद है कि भगवान उसको रिप्लाई करेंगे उसके लेटर का और उसको मदद मिलेगी। A starting up a correspondence with God. So in order not to shake the writer's faith in God, the postmaster came up with an idea. इसलिए पोस्टमास्टर जो हैं वो ये नहीं चाहते थे कि भगवान पर से लैंको का भरोसा उठे, इसलिए उनके दिमाग में एक आइडिया आता है, आंसर द लेटर. और वो ये सोचते हैं कि क्यों ना इस खत का आंसर किया जाए, क्योंकि भगवान तो ऑब्वियसली नहीं कर सकते हैं। तो उसने सोचा कि भगवान के रूप में चलो मैं लेटर का आंसर कर देता हूँ। But when he opened it, लेकिन जब वो खोलते हैं लेटर को इन्वेलप के अंदर से निकाल करके, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill, ink and paper. तब उनको पता चलता है कि इस लेटर का आंसर करने के लिए केवल उनको, केवल उनको अच्छाई और इंक और पेपर की ही ज़रूरत नहीं पड़ने वाली थी, बल्कि इससे कुछ ज़्यादा पड़ने वाली थी। मतलब आप समझ रहे हो ना कि उसने पैसे का डिमांड किया था। तो यहाँ पर, अ, मतलब इन, इन लोगों को लगा था कि, क्योंकि पहले तो उन लोगों ने टू गॉड देखा ना कि भगवान को खत लिखा गया है, ये तो नहीं देखा कि लेटर के अंदर क्या लिखा है, क्या मांगा गया है। उनको लगा नॉर्मली कि कुछ भगवान से कुछ मिन्नतें की हो गई, की गई होंगी। जब लेटर खोला उन्होंने तो तब उन्हें पता चलता है कि इसमें तो पैसे की डिमांड है। But he stuck to his resolution, लेकिन फिर भी उन्होंने जो निश्चय कर लिया था वो उस पर डटे रहे, दृढ़ निश्चय जो बनाया था वो डटे रहे उस पर कि उस, उनको हेल्प करनी थी लैंको की।
He asked for money from his employees और वो वहाँ पर जितने भी एम्प्लॉयर्स थे उन सबसे पैसे की मांग करते हैं। He himself gave a part of his salary even वो अपने सैलरी का भी थोड़ा सा हिस्सा देते हैं as a donation and several friends of his were obliged to obliged to give something for an act of charity और साथ ही साथ उ, उ, उनके कुछ दोस्त भी थे जो कि as an act of charity वो लोग भी कुछ ना कुछ देते हैं दान स्वरूप। It was impossible for him to gather together the hundred pesos ये उनके लिए असंभव था हंड्रेड पीसोस जमा करना एक साथ। So he was able to send the farmer only a little more than half इसलिए वो केवल उतने ही पैसे जमा मतलब हंड्रेड पीसोस का आधा आप करो तो फिफ्टी पैसोज हुआ तो उन्होंने फिफ्टी फिफ्टी पैसोज से कुछ ज़्यादा ही, कुछ ही ज़्यादा पैसे इकट्ठे कर पाए। मतलब आप सत्तर, पचहत्तर के आसपास अंदाज़ा लगा लो, उतना पैसा वो जमा कर पाए। He put the money in an envelope और वो इस पैसे को इन्वेलप के अंदर डाल दिए। Address to Lencho and with it a letter containing only a single word as a signature God और इन्वेलप के ऊपर एड्रेस लिखा टू लैंको और साथ ही साथ बस एक single word as a signature उन्होंने मारा गॉड। गॉड क्यों लिखा? ताकि लैंको को लगे कि भगवान ने ही पैसे भेजे हैं। फिर से हमारा ऑरल कंप्रीहेंशन चेक आ गया तो चलिए देखते हैं आप लोगों ने आज क्या सीखा और आप मेरे इन इन सवालों का क्वेश्चन इन क्वेश्चंस का आंसर करो। Who or what did Lencho have faith in what did he do Lencho को किन पर और क्या विश्वास था? What did he do और वो क्या, उन्होंने क्या किया? तो लैंको को किन पर विश्वास था? बताइए आप लोग। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा अगर आप लोग मेरे वीडियो देख रहे हो तो। और ये भी बताइएगा कि आपको स्टोरी समझ में आई या नहीं आई। Who read the letter letter किसने पढ़ा? What did the post master do then और लेटर पढ़ने के बाद पोस्ट मास्टर ने क्या किया? तो यहाँ पर हमारा पार्ट टू खत्म होता है। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में पार्ट थर्ड के साथ डील करूँगी। अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। Thank you.